हाय दोस्तों welcome back to War of Processors. Poco F6 और Realme GT 6T दोनों ही लेटेस्ट फोन्स हैं और भाई आज हम लोग करने वाले हैं Moto Edge 50 Pro versus Realme GT 6T versus Poco F6 versus iQOO Neo 9 Pro। भाई एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिलेगी आज, जो कि होने वाली है Snapdragon 7 Gen 3 versus Snapdragon 7 Plus Gen 3। और यार साथ ही में बहुत मजा आने वाला है ये देखने में कि Snapdragon 8s Gen 3 क्या बेटर निकल के आता है 8 Gen 2 से। ये जो S लगा हुआ है, क्या ये इसको थोड़ा सा बेटर बनाता है या फिर अभी भी 8 Gen 2 काफी तगड़ा प्रोसेसर है। बाय the way, अगर आपको ऐसी डिटेल टेस्टिंग पसंद है तो सब्सक्राइब जरूर से दबा देना और भाई फुल सपोर्ट दिखाना चाहते हो तो घंटी भी बजा देना। सबसे पहले आपको टेस्टिंग के रूल्स बता देता हूँ। Battery सबकी फुल चार्ज है 100%, ब्राइटनेस भी मैक्स आउट कर रखी है, एयरप्लेन मोड को ऑन कर दिया है चारों फोन्स में और सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट कर दिया। रिफ्रेश रेट के मामले में Moto Edge 50 Pro और iQOO Neo 9 Pro दोनों में ही 144 हर्ट्ज का है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि थोड़ा सा कम पावरफुल और सस्ता है Moto Edge 50 Pro, तो इसको हम 120 हर्ट्ज पे चलाने वाले हैं। बाकी दोनों फोन्स में भी 120 हर्ट्ज का मैक्सिमम रिफ्रेश रेट है, लेकिन क्योंकि भाई यहाँ पे फ्लैगशिप और सबसे महंगा और सबसे तगड़ा फोन फिलहाल के लिए iQOO Neo 9 Pro है, तो इसको हम 144 हर्ट्ज पे चलाने वाले हैं एंड इसमें 120 हर्ट्ज का अलग से ऑप्शन भी नहीं दे रखा। Performance मोड भी यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया है Moto Edge 50 Pro में, अलग से Performance मोड नहीं है, ऐप ऑप्टिमाइजेशन के लिए है सिर्फ, लेकिन बाकी के तीनों फोन्स में डेडिकेटेड Performance मोड है। एंड लास्टली चारों ही फोन्स अपने लेटेस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन पर रन कर रहे हैं। पूरे दो घंटे के लिए लगातार इनकी सिंथेटिक बेंचमार्क के साथ साथ रियल लाइफ टेस्टिंग भी करेंगे and tension not, battery drain और हीटिंग भी चेक की जाएगी। तो शुरू करते हैं वार्म अप से। इनके प्रोसेसर के बारे में एक इंटरेस्टिंग चीज भी बताऊंगा, लेकिन फिलहाल गीकबेंच का एक राउंड रन करते हैं सबसे पहले। तो भाई यहाँ पर बाजी मार ली है iQOO Neo 9 Pro ने अपने Snapdragon 8 Gen 2 के साथ। यहाँ पे इसने पहले टेस्ट कंप्लीट कर लिया 8s Gen 3 से एंड बोलते ही बोलते यहाँ पे Poco F6 ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। फिलहाल रूम का टेम्परेचर हो रहा है 27.7 डिग्रीज, iQOO Neo 9 Pro जा रहा है 35.4, Poco F6 है 37.3 एंड यहाँ पे Realme GT 6T ने भी टेस्ट कंप्लीट कर लिया 38.5 डिग्री सेल्सियस पर। यहाँ पे थोड़ा ज्यादा गर्म हो रहा है ये बाकी दोनों फोन से। एंड यहाँ पे 1 मिनट 45 सेकेंड के आसपास Moto Edge 50 Pro ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। टेम्परेचर इसका हो रहा है 36.1, ठंडा चल रहा है ये कंपैरेटिवली बाकी सारे फोन्स के टेम्परेचर से। तो सबसे पहले बात की जाए 7 Gen 3 और 7 Plus Gen 3 के डिफरेंस की, तो सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों में ही आगे है Realme GT 6T। इसका ऑप्टिमाइजेशन जो है इस नए प्रोसेसर का फिलहाल बेटर निकल कर आ रहा है 7 Gen 3 के परफॉर्मेंस से। बाकी बात की जाए Poco F6 versus iQOO Neo 9 Pro, दोनों ही ब्रांड्स एकदम कॉम्पिटिटिव रहे हैं Poco F4 और iQOO Neo 6 के लॉन्च से। यहाँ पर सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों में ही लीड बना रखी है 8 जेन 2 ने। अब भाई सुनने में तो लगता है 8s जेन 3 बिल्कुल नया वर्जन है, और क्योंकि इसके नाम में 8 जेन 3 आता है, 8s जेन 3, तो ऐसा लग सकता है कि भाई ये बेटर परफॉर्म करेगा, बट फिलहाल जो टेस्ट के रिजल्ट्स हैं वो आपके सामने हैं। अब जो एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बता रहा था ना इनके प्रोसेसर्स के बारे में, सबसे पहले बात करते हैं 7 जेन 3 वाले प्रोसेसर्स की। तो 7 जेन 3 और 7 प्लस जेन 3 में अगर आप ध्यान दोगे तो यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन है वो काफी सिमिलर है, सेम नहीं है, सिमिलर है। जैसे यहाँ पे 431 कॉन्फ़िगरेशन है और यहाँ पे 341, लेकिन भाई जो यहाँ पे क्लॉक स्पीड है ना सारे ही कोर्स की वो थोड़ी सी ज्यादा है 7 प्लस जेन 3 की, इसलिए जो परफॉर्मेंस में डिफरेंस है वो आपको क्लियरली देखने को मिलेगा। एंड साथ ही में हर ब्रांड का जो ऑप्टिमाइजेशन है वो एकदम अलग रहता है। बाकी बात करें 8s जेन 3 वर्सेस 8 जेन 2 की, तो यहाँ पर जो है कॉन्फ़िगरेशन एकदम सेम टू सेम है 341 का, लेकिन जो एक एडिशनल कोर है ना इसमें 8 जेन 2 में वो थोड़ा हायर क्लॉक फ्रीक्वेंसी पे है, जिसके चलते मल्टी कोर परफॉर्मेंस है, इन जनरल सिंगल कोर का जो परफॉर्मेंस है वो आपको थोड़ा बेटर निकल कर आ रहा है एटलीस्ट फिलहाल के लिए। लेकिन आगे चल के रियल लाइफ टेस्टिंग भी करेंगे एंड बैटरीज भी चेक की जाएंगी। तो एक मौका देते हैं सारे ही फोन्स को, देखते हैं कि क्या ये अपना परफॉर्मेंस मेंटेन कर पाते हैं, क्या Poco F6 better perform कर पाता है iQOO Neo 9 Pro के स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 से, और ये भी देखेंगे कि 7 प्लस जेन 3 और 8 जेन 2 में ओवरऑल कितना फर्क रहता है। तो वही दूसरे राउंड में स्पीड के मामले में सबसे पहले तो Neo 9 Pro ने कंप्लीट किया था, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल आसपास आ गया था मामला Realme GT 6T और Poco F6 में। And finally Moto Edge 50 Pro ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। स्कोर्स की बात करें तो यहाँ पे कहीं पे ड्रॉप आया है, कहीं पे इंप्रूवमेंट आया है सारे फोन्स में, लेकिन जो ये इफेक्ट है ना सारे ही फोन्स में वो ऑलमोस्ट ना के बराबर पता चलेगा आपको डे टू डे यूजेज में अपनी। मोटो ने सिंगल कोर ड्रॉप किया और मल्टी कोर मेंटेन करके रखा। GT 6T ने यहाँ पे सिंगल कोर में इंप्रूवमेंट दिखाया है, लेकिन मल्टी कोर में हल्का सा ड्रॉप दिखा दिया। एंड Poco F6 में यहाँ पे सिंगल कोर में ड्रॉप था एंड मल्टी कोर में हल्का इंप्रूवमेंट। वहीं iQOO Neo 9 Pro में सिंगल कोर में इंप्रूवमेंट था लेकिन मल्टी कोर में हल्का सा ड्रॉप। ऑल्दो मैंने जैसा कि आपको बताया इन ड्रॉप या हल्के से इंप्रूवमेंट से बहुत फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन यहाँ पे बात की जाए स्नैपड्रैगन 8s जेन 3 और 8 जेन 2 की, तो यहाँ पे क्लियरली फर्क देख सकते हो। सिंगल कोर में तो आपको थोड़ा बहुत ही फर्क दिखेगा, लेकिन मल्टी कोर स्कोर में बहुत ही भयंकर लीड बना लेता है iQOO Neo 9 Pro। वहीं अगर आप कंपेयर करना चाहो स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 3 और 8s जेन 3 को, तो सिंगल कोर का जो परफॉर्मेंस है एकदम कांटे की टक्कर है, लेकिन मल्टी कोर स्कोर में भाई Realme GT 6T आगे है, लीड बना रखी है इसने। लेकिन अगर आप देखोगे 7 जेन 3 जो नॉर्मल वाला है एंड मोटो के ऑप्टिमाइजेशन के साथ ये काफी ज्यादा पीछे रह जाता है इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, चाहे वो सिंगल कोर की बात हो या फिर मल्टी कोर स्कोर। बात करें बैटरी की तो भाई सबसे कम है Poco F6 में 96% परसेंट पर इसने ड्रॉप कर दी है अपनी बैटरी। वहीं 97 परसेंट पे Moto Edge 50 Pro और iQOO Neo 9 Pro draw कर रहे हैं दोनों ही। अब परफॉर्मेंस और प्राइस वाइज तो definitely Neo 9 Pro better perform कर रहा है, लेकिन भाई यहाँ पे प्रोसेसर के हिसाब से इसने काफी अच्छी बैटरी मेंटेन कर ली है Neo 9 Pro ने। अब Moto Edge 50 Pro में क्योंकि यहाँ पे थोड़ा कम पावरफुल प्रोसेसर है तो बैटरी बैकअप जो है आपको बेटर देखने को मिल सकता है। एंड बात की जाए Realme GT 6T की तो भाई ये परफॉर्मेंस भी बढ़िया दिखा रहा है, ऊपर से बैटरी बैकअप भी इसने अभी 100% पूरी की पूरी बैटरी रिटेन कर रखी है अपनी। खैर आगे बढ़ते हैं, चलते हैं एंटूटू टेस्टिंग पर। इनके सीपीयू, जीपीयू, मेमोरी मैनेजमेंट पर फुल जोर डालेंगे, देखते हैं कि जो इनके प्रोसेसर्स हैं कितने ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है और सबसे तगड़ा ऑप्टिमाइज इन चारों में से किसका प्रोसेसर है। तो भाई यहाँ पर भी बाजी मार ली है iQOO Neo 9 Pro ने अपने Snapdragon 8 Gen 2 के साथ सबसे पहले टेस्ट कंप्लीट करके। रूम का टेम्परेचर फिलहाल हो रहा है 30.8 डिग्रीज और iQOO Neo 9 Pro जा रहा है 44.4 एंड ऑलमोस्ट 15-20 सेकंड बाद Realme GT 6T ने भी कंप्लीट कर लिया और उसके 5-10 सेकंड बाद Poco F6 ने। Realme GT 6T जा रहा है 47.6 एंड Poco F6 46.8, थोड़ा ठंडा चल रहा है कंपैरेटिवली। अब जब तक भाई Moto Edge 50 Pro test complete करता है अपना, थोड़ा सा कंपैरेटिवली वीक प्रोसेसर है ये। यहाँ पर बात कर लेते हैं Snapdragon 7 plus Gen 3 versus 8s Gen 3 की। एंड उससे भी पहले एक चीज आप नोटिस करो भाई, Poco F6 और iQOO Neo 9 Pro ने अपनी ओवरऑल ब्राइटनेस जो है ड्रॉप कर दी। एंड खास करके GT 6T और Poco F6 की बात करें तो यहाँ पे ब्राइटनेस ड्रॉप डेफिनेटली देखने को मिला, लेकिन परफॉर्मेंस में उससे कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं हुआ, मतलब बेटर परफॉर्मेंस निकाल के नहीं दी इसने GT 6T के कंपैरिजन में। चाहे बात हो CPU की, GPU, memory management और यूजर एक्सपीरियंस, तो वैसे खैर काफी सारे फैक्टर्स रहते हैं उसमें, लेकिन बाकी तीनों चीजों में क्लियर कट लीड है Realme GT 6T के पास। ऑल्सो यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो भाई ये तगड़ा कंपटीशन देने की कोशिश कर रहा है Snapdragon 8 Gen 2 को, खास करके CPU के मामले में भाई ये काफी क्लोज आ जाता है, लेकिन वही चीज है GPU में जो डिफरेंस है, जो लीड है वो Neo 9 Pro ने बना ली, लेकिन मेमोरी मैनेजमेंट में इसने यहाँ पे लीड ले ली है। और यूजर एक्सपीरियंस तो भाई यहाँ पे Neo 9 Pro का थोड़ा सा बेटर दिखा रहा है, बट काफी सारे फैक्टर्स रहते हैं उसमें, पर्सनल चॉइस भी रहती है। एंड फाइनली यहाँ पे Moto Edge 50 Pro का भी टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। जो परफॉर्मेंस में डिफरेंस है भाई आप क्लियरली देख सकते हो, ऑलमोस्ट हाफ स्कोर किया है इसने Snapdragon 7 plus Gen 3 से। CPU हो, GPU हो, मेमोरी मैनेजमेंट, यूजर एक्सपीरियंस, सबके मामले में ऑलमोस्ट हाफ स्कोर है इसका। पर खैर एक मौका और देते हैं खास करके Poco F6 को। मैं एक्साइटेड हूं देखने के लिए कि क्या ये Realme GT 6T, मतलब इसका जो Snapdragon 8s Gen 3 है वो Snapdragon 7 plus Gen 3 को बीट कर पाएगा या फिर नहीं। एंड साथ ही मैं ये भी देखना चाहूंगा कि क्या Moto Edge 50 Pro थोड़ा और इंप्रूव कर सकता है और क्लोज आ सकता है 7 प्लस Gen 3 या फिर Poco F6 के 8s Gen 3 से।
तो भाई सेकंड राउंड में भी पहले नंबर पे iQOO Neo 9 Pro, दूसरी पोजीशन हासिल कर ली है Realme GT 6T ने एंड तीसरे नंबर पे है Poco F6 और फिलहाल वेट कर रहे हैं हम Moto Edge 50 Pro के टेस्ट कंप्लीट होने का। लेकिन यहाँ पर फिलहाल स्कोर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे Realme GT 6T और Poco F6 में हल्का सा ड्रॉप देखने को मिला है स्कोर में। ड्रॉप तो वैसे iQOO Neo 9 Pro में भी देखने को मिला, लेकिन इतना सिग्निफिकेंट नहीं, काफी अच्छे से इसने अपना स्कोर मेंटेन किया है। एंड वही चीज है यार, ब्राइटनेस ड्रॉप तो दोनों में ही हो रखी है, Poco F6 और iQOO Neo 9 Pro को, लेकिन असली फायदा Neo 9 Pro उठा रहा है यहाँ पे अपने ब्राइटनेस का। Realme GT 6T की एक तारीफ तो करनी पड़ेगी कि भाई मैक्स ब्राइटनेस पे भी ये इतनी तगड़ी टक्कर दे रहा है, और टक्कर क्या है, इसने लीड बना रखी है Poco F6 से अपनी। बाकी Moto Edge 50 Pro में भी थोड़ा सिग्निफिकेंट ड्रॉप देखने को मिला परफॉर्मेंस के मामले में। फिलहाल 7 Gen 3 versus 7 Plus Gen 3 में भाई काफी तगड़ी लीड है, डबल से भी ज्यादा स्कोर है Realme GT 6T का। खैर फटाफट से एक स्टोरेज टेस्ट भी कर लेते हैं सारे फोन्स का। तो भाई यहाँ पर क्लियर विनर निकल कर आया है Poco F6। इसकी रीड स्पीड जो है उसमें ये मेन लीड बना लेता है, Realme GT 6T से आगे निकल जाता है, लेकिन जो राइट स्पीड है वो बेटर है Realme GT 6T की। बाकी इवन दो इन तीनों ही फोन्स में UFS 4.0 storage है, लेकिन जो यहाँ पे iQOO Neo 9 Pro है वो थोड़ा पीछे रह जाता है, थोड़ा नहीं काफी पीछे रह जाता है in terms of both read and write speed. और भाई Moto Edge 50 Pro अगर आप कंपेयर करोगे Realme GT 6T से तो इसका स्कोर जो है वो काफी पीछे है। खैर एक नजर बैटरीज पर भी डाल लेते हैं तो भाई 83% पर पहुंच चुके हैं iQOO Neo 9 Pro और Poco F6। Even though इन्होंने ब्राइटनेस भी ड्रॉप कर रखा है, लेकिन यहाँ पे जो दोनों फोन्स ने ब्राइटनेस अपनी ड्रॉप नहीं करी थी वो दोनों ही बैटरी के मामले में आगे हैं। 85% पे है Moto Edge 50 Pro and 89 पर है Realme GT 6T। Lead बना रखी है इसने बैटरी बैकअप के मामले में। अब भाई ऑलमोस्ट एक घंटा होने वाला है इन फोन्स की लगातार टेस्टिंग कर रहे हैं हम, गर्मा गर्म हो गए हैं, थोड़ा सा मौका देते हैं इनको रेस्ट करने देते हैं, ठंडे ठंडे हो जाएं, इसलिए कूल डाउन करने का मौका देते हैं सारे ही फोन्स को। तो यहाँ पर कूल ऑफ टाइम कंप्लीट हो चुका है, सारे फोन्स को ठंडा होने का थोड़ा थोड़ा मौका मिल गया है। सीपीयू टेम्परेचर्स भी आप देखोगे तो सारे फोन्स के अंडर कंट्रोल आ चुके हैं। तो अब चलते हैं इनकी जीपीयू टेस्टिंग पर, थ्री डी मार्क टेस्ट रन करेंगे और यार इससे हमें पता चलेगा कि जब आप लंबे टाइम तक के लिए गेमिंग करते हो ना तो फ्रेम रेट, फ्रेम ड्रॉप का क्या सीन रहता है और सबसे स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस इन चारों में से कौन सा फोन देगा। तो भाई जीपीयू टेस्ट यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, गर्मा गर्म हो गए हैं फोन्स। टेम्परेचर चेक करते हैं, 31.6 हो रहा है रूम का, Moto Edge 50 Pro है 41.8 पे, Realme GT 6T 47.2 तक जा रहा है। Poco F6 है 50.8, उससे भी ज्यादा गर्म, एंड iQOO Neo 9 Pro सबसे ठंडा चल रहा है 45 डिग्रीज पर, एटलीस्ट जो तगड़े परफॉर्मिंग प्रोसेसर्स हैं उनके मामले में। अब यहाँ पर आप अभी भी देख सकते हो कि Poco F6 और iQOO Neo 9 Pro ने अपनी ब्राइटनेस ड्रॉप कर रखी है और उसी के चलते स्टेबिलिटी के मामले में Poco F6 को एक एज मिल गया है। यहाँ पर even though best loop score काफी अच्छा निकाल के दिया Realme GT 6T ने, लेकिन Poco F6 ने अपनी स्टेबिलिटी मेंटेन करने पर फोकस किया है। इसका जो परफॉर्मेंस है यार iQOO Neo 9 Pro से भी बेटर निकल कर आया है एटलीस्ट इस GPU synthetic benchmarks में। अब चाहे वो बेस्ट लूप स्कोर की बात हो या फिर स्टेबिलिटी की। एंड यहाँ पे स्टेबिलिटी के मामले में तो आगे था Moto Edge 50 Pro Realme GT 6T से, लेकिन जो इसके लूप स्कोर्स हैं वो ओकेश हैं, मतलब गेमिंग में आप एकदम रिलाई नहीं कर सकते Moto Edge 50 Pro पे। एंड एटलीस्ट बेंचमार्क्स के हिसाब से Realme GT 6T में भी स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, फ्रेम रेट्स मिल जाएंगे पर स्टेबल कितने देर तक रहेंगे वो आपको चेक करना पड़ेगा अगर आप गर्मियों के मौसम में गेमिंग कर रहे हो तो। खैर जीपीयू की टेस्टिंग हो गई, चलते हैं सीपीयू की टेस्टिंग पर। चारों फोन्स पर पूरे 15 मिनट के लिए इनके सीपीयू पर फुल लोड डालते हैं और देखते हैं कि स्टेबिलिटी के मामले में कौन सा फोन सबसे ऊपर निकल कर आता है। तो सीपीयू टेस्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। सबसे पहले टेम्परेचर्स देखेंगे हम। रूम हो रहा है 31.8, Moto Edge 50 Pro जा रहा है 43.2, Realme GT 6T 46.4, Poco F6 49.7 पहुंच गया है, थोड़ा ज्यादा गर्म हो रहा है ये, and iQOO Neo 9 Pro सबसे ज्यादा 50.4 पर। अब सबसे ज्यादा गर्मा गर्म तो हो रहा है Neo 9 Pro, लेकिन भाई परफॉर्मेंस के मामले में there is no competition. पूरी की पूरी टेस्टिंग में सबसे कम थ्रॉटलिंग देखने को मिली हमें iQOO Neo 9 Pro में। लेकिन भाई थोड़ी सी नजर डाली जाए Poco F6 versus Realme GT 6T पर, तो आपको देखने से लगेगा कि भाई मैक्सिमम परफॉर्मेंस तो F6 का ज्यादा था, लेकिन भाई यहाँ पे थ्रॉटलिंग भी हमें ज्यादा देखने को मिली। वहीं Realme GT 6T में मैक्सिमम परफॉर्मेंस ऑल्दो हल्का सा कम था Poco F6 से, लेकिन भाई इसने अपनी स्टेबिलिटी मेंटेन करी, जो इसमें थ्रॉटलिंग थी वो हमें कम देखने को मिली। बाकी Moto Edge 50 Pro के तो क्या ही कहने, काफी थ्रॉटलिंग भी देखने को मिली हमें इसमें। ग्राफ देख सकते हो आप इसका, मैक्सिमम परफॉर्मेंस इसने ठीक ठाक निकाल के दिया था, लेकिन उसको ये इतना कुछ खास मेंटेन नहीं कर पाया। खैर ये तो बात थी सिंथेटिक बेंचमार्क्स की, लेकिन अब चलते हैं अपने वीडियो एडिटिंग टेस्ट पर, जो कि रियल लाइफ टेस्ट होने वाला है। चारों फोन्स में मैंने सेम फुटेज इंपोर्ट कर ली है। अब होता क्या है कि बेंचमार्क्स के रिजल्ट तो आपको कुछ और दिख सकते हैं, लेकिन रियल लाइफ में कैसा परफॉर्म करते हैं फोन्स वो देखने में मजा आएगा। अब चारों में मैंने सेम फिल्टर भी लगा दिया है और भाई इस वीडियो को हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं 4K 60 FPS maximum bitrate पर। देखते हैं कि चारों में से कौन सा फोन सबसे पहले हमें रियल लाइफ वीडियो एडिट करके देता है।
तो वही यहाँ पर सबसे तेजी से टेस्ट कंप्लीट कर लिया है iQOO Neo 9 Pro के स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 ने। रूम का टेम्परेचर फिलहाल हो रहा है 31.5 और Neo 9 Pro जा रहा है 41.4 पर। यहाँ पर दूसरे नंबर पर आ चुका है 8s Gen 3 के साथ Poco F6। आप देख सकते हो काफी ज्यादा डिफरेंस है रियल लाइफ टेस्टिंग के मामले में Poco F6 और Realme GT 6T में। जब हम लोग वीडियो एडिट करते हैं खास करके, टेम्परेचर यहाँ पर हो रहा है 43.6 एंड टाइम के हिसाब से बात करें तो ऑलमोस्ट दो मिनट ज्यादा लिए इसने स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 से। और फाइनली Realme GT 6T ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर पूरा टेस्ट कंप्लीट करने में इसको ऑलमोस्ट साढ़े छह मिनट ज्यादा लगे iQOO Neo 9 Pro से और साढ़े चार मिनट एक्स्ट्रा Poco F6 के कंपैरिजन में। टेम्परेचर इसका हो रहा है फिलहाल 39.9। और यार यहाँ पर आप अगर नजर डालोगे Moto Edge 50 Pro पे तो जो इसका ऑप्टिमाइजेशन है स्नैपड्रैगन 7 Gen 3 का, जब रियल लाइफ टेस्टिंग की बात आती है तो भाई जो डिफरेंस है 7 Gen 3 Moto Edge 50 Pro versus Realme GT 6T के 7 प्लस जेन 3 का, वो आप क्लियरली देख सकते हो। टाइम को फिलहाल मैंने इसलिए रोक दिया है क्योंकि भाई इसका एक्सपोर्ट होने का वेट करेंगे तो भाई काफी देर लग जाएगी और मुझे कैमरा भी टेस्ट करना है इन सारे फोन्स का। खैर एक आखिरी नजर बैटरीज पर डाले तो यहाँ पर Poco F6 Pro और iQOO Neo 9 Pro में सबसे कम बैटरी है। वैसे तो परफॉर्मेंस भी इन्होंने तगड़ा निकाल कर दिया, लेकिन 60% पर है ये दोनों फिलहाल सबसे कम बैटरी परसेंटेज पे। 67% के साथ है Moto Edge 50 Pro और सबसे ज्यादा बैटरी मेंटेन करके रखी हुई है 71% पे है Realme GT 6T। तो अब सारी टेस्टिंग आपने देख ली। Moto Edge 50 Pro का बैटरी बैकअप अच्छा है, लेकिन when it comes to pure performance and gaming तो मार्केट में इससे बेटर ऑप्शंस थोड़े से अवेलेबल हैं। इस फोन का वैसे मेन हाईलाइट है सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस, ब्लोटवेयर फ्री एकदम आपको यूजर एक्सपीरियंस मिलता है, कोई आलतू फालतू के एक्स्ट्रा ऐप्स नहीं मिलेंगे, अनइंस्टॉल करने की मेहनत नहीं होती। ऑल्सो यार जो इसका इन हैंड फील है ना, जो इसकी ग्रिप है या बिल्ड क्वालिटी है, that is much more superior than all the other phones in this testing. अब Realme GT 6T का प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो काफी तगड़ा है यहाँ पर। ऑल्सो जो इसका स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 3 है उसने यार पोको के 8s Gen 3 को काफी तगड़ी टक्कर दी और बहुत मामलों में डिफीट भी कर दिया सिंथेटिक बेंचमार्क्स के मामले में। ऑल्सो पूरी की पूरी टेस्टिंग में भाई बिल्कुल भी ब्राइटनेस ड्रॉप नहीं देखने को मिला है, इसने पूरी फुल मैक्स ब्राइटनेस मेंटेन कर रखी थी अपनी। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इसका battery backup was crazy good, at least अभी वाले अपडेट के हिसाब से। Poco F6 ने आज की टेस्टिंग में डेफिनेटली प्रूव कर दिया कि भाई सिर्फ बेंचमार्क्स ही सब कुछ नहीं होते, क्योंकि आपने देखा होगा स्टार्टिंग में लीड बना रखी थी सिंथेटिक बेंचमार्क्स के मामले में Realme GT 6T ने, लेकिन जैसे ही हम रियल लाइफ यूजेज पर आए तो भाई Poco F6 ने अपनी असली पावर अनलॉक कर ली और वीडियो एडिटिंग में काफी तेज निकल कर आए ये in comparison to Realme GT 6T। And also जब गेमिंग की बात आती है तो यहाँ पर जो Poco F6 का परफॉर्मेंस है अपने स्नैपड्रैगन 8s Gen 3 के साथ, वो डेफिनेटली थोड़ा बेटर रहने वाला है Realme GT 6T से, एटलीस्ट अभी के अपडेट्स के हिसाब से। बट फिलहाल यार इसका प्राइस मुझे पता नहीं है at the time of recording this video, तो जैसे ही इसका प्राइस लॉन्च आता है आप मेरे को कमेंट्स में बताना कि भाई प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो कैसा है Poco F6 का, and would it be a better pick than Realme GT 6T। Last but not the least iQOO Neo 9 Pro, भाई ये थोड़ा पुराना हो गया बाकी फोन्स के कंपैरिजन में, लेकिन जो परफॉर्मेंस है इसके अंदर स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 का वो एकदम किलर है। चाहे बेंचमार्क्स की बात कर लो या रियल लाइफ टेस्टिंग में, ये अपने कंपटीशन से एकदम ऊपर निकल कर आता है। और आज की टेस्टिंग में ये एकदम क्लियर हो गया कि भाई जो 8 Gen 2 है, भले उसके नाम में Gen 2 आता हो, it is still a lot more powerful than 8s Gen 3। And यहाँ पर iQOO Neo 9 Pro price to performance ratio, not the software experience और बिल्ड क्वालिटी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो के मामले में सबसे आगे निकल जाता है। खैर ये तो थी परफॉर्मेंस की बात है, लेकिन अगर आपको कैमरा टेस्ट देखना है इन फोन्स का, खास करके Realme GT 6T और Poco F6 का, तो भाई अभी अभी मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट सेक्शन में।